एक स्त्री के दरवाजे के बाहर तीन साधु बैठे थे। स्त्री अपने घर से निकली। उसने अपने दरवाजे पर सफेद लंबे दाढ़ी वाले तीनों साधुओं को बैठे देख उत्सुकता बस साधुओं में नजदीक जाकर बोली, आप लोग मेरे दरवाजे के पास क्यों बैठे हैं? साधु बोले, हम सन्यासी हैं और भूखे हैं, तुम्हारे घर भोजन करना चाहते हैं। स्त्री ने साधुओं के मुख से सुनकर उन्हें भोजन कराना अपना सौभाग्य समझा। स्त्री बोली, आप मेरे घर के अंदर आ जाइए, मैं आप तीनों को भोजन करती हूं। स्त्री की बात सुनकर तीनों साधु उसकी घर के भीतर जाने के लिए खड़े हुए। साधुओं ने पूछा, तुम्हारे घर पर कौन कौन है? स्त्री ने जवाब दिया, इस समय मैं अकेली हूं, मेरे पति बाजार गए हैं। स्त्री से ऐसा सुनकर साधु लौट पड़े। उन्होंने कहा कि तुम्हारे घर कोई पुरुष सदस्य नहीं है जो हमारा सत्कार कर सके, अतः हम जा रहे हैं, तुम्हारे घर भोजन ग्रहण नहीं कर सकते। तीनों साधु अभी कुछ ही दूर गए थे कि स्त्री का पति आ गया। स्त्री ने पति से शीघ्र ही तीनों साधुओं की कहानी बता दी। पति ने कहा कि द्वार से कोई साधु भूखा जाए, यह गृहस्थ के लिए ठीक नहीं है। तुम तीनों सन्यासियों को शीघ्र बुलाओ। पति की बात सुनकर पत्नी साधुओं की खोज में चल पड़ी। कुछ दूर चलने के बाद तीनों सन्यासी जाते हुए दिखे। स्त्री ने आवाज लगाई और तीनों साधु रुक गए। स्त्री ने उनके समीप पहुंचकर कहा कि मेरे पति घर आ गए हैं, आप लोग चलकर भोजन कर सकते हैं। स्त्री के ऐसा सुनने पर साधुओं ने कहा कि हम तीन साधु एक साथ किसी के घर नहीं जा सकते, बल्कि बारी बारी से जाते हैं भोजन के निमित्त। हम तीनों के नाम प्रेम, धन और सफलता है। तुम बताओ, तीनों में से सबसे पहले किसको ले जाओगी अपने घर? सन्यासियों से ऐसे सुनकर स्त्री अपने पति के पास जाकर बोली, किस साधु को पहले भोजन के लिए घर बुलाए? पति ने जवाब दिया, धन को पहले बुला लो। धन के आ जाने से हमारी दरिद्रता सदा के लिए दूर हो जाएगी और हम सुखी हो जाएंगे। पत्नी ने कहा, क्यों ना हम सफलता को पहले बुलाए। सफलता के आने से हमारा सारे काम सफल होंगे और निर्धनता भी दूर हो जाएगी। दोनों पति पत्नी में आपसी सहमति नहीं बन पाई कि किसको पहले बुलाया जाए। हारकर दोनों ने कहा कि चलो बोलते हैं, धन और सफलता नाम के साधु में से जिसका मन हो पहले वही मेरे घर भोजन करें। उन दोनों के मुख से यह बात सुनकर तीनों साधु जाने लगे। स्त्री ने उन लोगों को रोकते हुए कहा, आप लोग सुनते क्यों नहीं? इस पर एक साधु ने जवाब दिया, देवी, यह सही है कि हम तीनों किसी के घर एक साथ नहीं जाते, लेकिन जो कोई ज्ञानी व्यक्ति सबसे पहले प्रेम को सबसे पहले निमंत्रण देता है, पीछे से सफलता और धन क्रमशः आ जाते हैं। लेकिन लेकिन धन और सफलता के पहले बुलाने वाले के घर हम में से कोई भोजन के लिए नहीं जाता। जहां प्रेम को जगह मिलती है, वहां धन और सफलता स्वतः पहुंच जाते हैं।